सबसे पहले हम इसकर्ट पनाएंगे इसकर्ट में नीचे लेंद रखेंगे हम 11 इंच ब्रैट के अलावा की लेंद है ये खेट जितना आप चाहें रख सकते हैं ये हम प्रेटिड बनाएंगे इसमें हम वन वन इंच के पूरे फैबरिक पे मार्ट कर लेंगे अब जिस तरह दिखाएगे है उस तरह से फोल करते हुए हम प्लीट्स देंगे इस तरह से दोनों गेर हमने लेडी कर लिये है इस कड को हमने साइड से जोड दिया है और स्कड की वेस्ट 12 इंच है स्कड की बैल्ट के लिए 6.5 इंच हमने चुड़ाई लिए है और जितनी स्कड की लेंद है उतनों हमने फैबरिक लिया है अब इसे हम उल्टी साइड से टेस करेंगे और सिद्धी साइड पे फोल्ड करते वे इस्टिस कर देंगे हमने दोनों साइड बैल्ट अलग अलग लगाई है पीछे हम इलास्टिक देंगे और आगे की बैल्ट में हम फैंसी बैल्ट और दोरी देंगे प्रेंट की बैल्ट के लिए हम फैंसी स्टफ डेडी करेंगे जिस्से की स्कट और भी अट्रेक्टिव लगेगी यह स्कट बहुत ही खूबसूरत बनने वाली है यह देखिए हमने स्टाइलिट बैल्ट और दोरी तियार करी है अब इस कट को तोनों साइड से हम जोड़ देंगे और इस तरह हमारी स्टाइड वेडी है यह देखिए हमारी स्कट तयार है इसे पहन के बेबी बहुत स्मार्ट और ब्यूटिफुल लगेगी अब हम जैकेट की बैक तयार करेंगे बैक के लिए लैंज लिया है हमने 13 इंच और एक रोस बैक लिया है हमने 5 इंच अब आर्क खूल रखेंगे हम 4.5 इंच थ्री टू फोर येर बेबी की चेश्ट होती है 24 इंच नैक बैक साइड का हम हलका सा टस्ट देते के इकट करेंगे चेश्ट पे हमने मार्क करा है सीक्सिंस पे अब हम फ्रंट तयार करेंगे फ्रंट के लिए डवल फोर्ट फैब्रिक पे हमने बैक पोर्सन रख दिया है और आकी से हम थोड़ा सा ज्यादा कप्डा लेंगे जो की सेव देते हुए हम कटिंग करेंगे अब फ्रंट को हम इस ताइप से फोल करेंगे उपर से 2.5 और निचे से 1 इंच फोल्ड आएगा अब इसमें हम 5 और 6 इंच फैब्रिक जोड़ेंगे ये कॉलर के लिए अंदर खोल करने वाला कप्डा है जिसे हम 2 पीस में निकालेंगे और उसे सीडी साइट से इस्टिस करके फोल्ड करेंगे ये देखे हमें इस्टिस कर लिया है सोल्डर पर से हम आदा इस्टिस करेंगे अब इसके उपर बैक पोर्शन लगके सोल्डर को हम अटेज कर लेंगे अब हम बैक पोर्शन में पाइपिन लगा लेंगे इसे हम फोल्ड करके आईरन कर दिया है हमने आप चाहिए इसमें कच्छा टाका लगा सकते हैं अब हम आर्म होल्ड डेडी कर लेंगे अब मैं सीक्स टेश रखी है इस तरह से हम साइड इस्टिस करके नीचे से पोर्ड कर देंगे यह हमारी जैकेट फेडी है यह बहुत ही ब्यूटिफुल लग रही है कन्यों?